जड़ी सत्थिद्यानन दो दिन से यहां आध्यात्म विज्यान के बारे में सत्षंग हो रहा है और ये विज्यान खुद्रत की कानून के उपरा धारिद है ये दुनिया का सलात्म या सास्पत्य सत्य के उपरा धारिद है ये कोई धर्म शंप्रदा गर्ति गुरु या क्रियाकान के उपरा धारिद नहीं है ये विज्यान है और विज्यान के अंदर द्रस्ति का इंपोर्टन होता है क्रिया का इंपोर्टन नहीं होता है र्म calculator के चिछ धर्म क में हैं आद्ध्यां का इस्टन है र्म सरद्ध के उपर है लिग्यान सेधान के उपर है द्रम में बहुत सारे उपसन होते हैं अलग-अलग धर्म लिग्द्ध में ब्लब अपसन होते हैं दर्म समप्रदाइट। ब्लब धर्मोग को Android दुसरे संप्रदाय को एक्षण नहीं करता है, विद्यान सिध्धान के उपराधारी ते इसलिए वहां कोई आप्सन नहीं है, एक या तुसरा है, दर्म व्यावार सत्य के उपराधारी पे यह सनातन सत्य के उपराधारी है, धर्म के अंदर समय समय पे, जैसे जैसे संजोग धर्म गुरु आज़े हैं, ऐसे ऐसे धर्म के अंदर क्रिया या माननेता परिवर्थन हो सकती है, खुद्रत के कानून में कभी परिवर्थन नहीं होता है। तो यह बात ज्यान में रखने की है, कि हम जब इस दुनिया की सच्चाई को, सास्वत सत्य को, सनातन सत्य को जहा तक नहीं जानेंगे, नहीं समझेंगे, नहीं मानेंगे, वहां तक हमारी प्रगति आध्यान में संभव है ही नहीं, क्योंकि धर्म और शंप्रदार से जो प्रगति होई है, वो प्रगति स्रद्धा के उपर आध्यान है, और स्रद्धा बदल भी सकती है, आज आप एक गुरु या भगवान को मानते हैं, कर दुसरे गुरु भगवान को भी मान सकते हैं, आज एक धार्मी क्रिया करते हैं, कर दुसरी धार्मी क्रिया आप कर सकते हैं, मंदिर, मंत्रव, गुरु, भगवान, सब कुछ आप अपने जीवन में बदल सकते हैं, अगर पसंद नहीं होता है, तो विज्ञान कभी बदल सकते हैं, क्योंकि दो प्रकार का ही नहीं है, क्या मताया, दो प्रकार का भी कहन नहीं है, धर्म अनेक प्रकार के होते हैं, गुरु अनेक प्रकार के होते हैं, भगवान अनेक प्रकार के होते हैं, ख्रिया अने प्रकार की होती है, मंदिरों अने प्रकार की होती है, मान्यता अने प्रकार की होती है, विग्यान दो प्रकार का भी होता नहीं है। तो जहां तक सास्वत सत्य की बात है, वो तो एक ही होता है, और जहां तक सापदाइक सत्य की बात है, वो तो अनेक है, तो अनेक सत्य से हम सनातन सत्य नहीं समझ सकते हैं, और यही विकल यही बिटम रहा है, यही हमारे सब के लिए पजल पर हर वेती अपने धर्व को, अपने गुरु को और अपने ही क्रियाओं को महान बताने की कोशिस करता है। मगर जब बच्चे छोटे होते हैं, थोड़े समझदार होते हैं, तो उनको यह समझ में नहीं आता है, कि आखिर हम जो धर्म को बच्पन से पैदा होते हुए, वो मानते हैं, तो हमारे माता, पिता, धर्मकुरु या हमारे वड़ी लोग दूसरे धर्म में जाने की मना क्यों करते हैं। नहीं समझ में आया है। आप समझें हैं। अगर हर धर्म के अंदर की महान पुरुष हो गए, उन्होंने बताया है, उन्हों है धर्म का स्थापन किया है फिर मना क्यों करते हैं बच यही संप्रदाई करता है जिसमें वास्तर रिता समझ में आपको दुनिया में खुला छोड़ दे तो आप क्या करोंगे हर धर्म के अंदर जाओंगे सुनोंगे समझोंगे अरुभब करोंगे और लगता है कि इससे भी कुछ आज़े सकता है तो वहां याओंगे फिर लगता है कि इससे भी आज़े सकता है अब वहां याँगे ऐसे करते हैं सadowके सप्रापना की खोस या पहचान करने और फिर धे रहे थे एक ही संप्रदाया में रहते हैं तो कट्टरदा बन जाती है क्या बन जाती है हम सही बाकी सब यही होता है तो यह यह वेक्ति ओपन माइंड के नहीं होते हैं वो संकुचित हो जाते हैं क्या होते हैं और संकुचित होने के नाते वह सास्वत सत्या समझने में के लिए लायत नहीं होते हैं तो इसलिए यह जो विज्ञान है यह विज्ञान को बनाने वाला इस दुनिया में कोई वहती हैं इसलिए उसको खुद्रत का कानून कहते हैं, क्या कहते हैं, इसको अरुभव कर सकते हैं, बना सकते हैं, ये सुर्य चद्र को पैचान सकते हैं, बना सकते हैं, ये पुर्थ्य को पैचान सकते हैं, बना सकते हैं, एक उर्थ्वा करसम के सिदान को पैचान सकते हैं, बना सकते है आप समदें हर बातों को देखो आप जान सकते हैं ये फैर कैसे बन सकता है हौदे में से बीज में से बड़ा बन के फल आता है वो हम जान सकते हैं बना सकते हैं ये कुद्रती रचना है किसके रचना है दिन होता है रात होता है वो हम जान सकते हैं बना सकते हैं। थंडी, घर्मी, भारीज, हम जान सकते हैं कैसे होता है। बना सकते हैं। क्योंकि यह पुद्रत का कानून है। हम मर जाते हैं, फिर फैदा होते हैं। तो जान सकते हैं कि हम अपने कर्मों के फल से, कर्मों के फल से, अमरा जन्म हुआ हैं। पर वो सिध्धायन को बना सकते हैं, आप देखो, जिन्दगी में देखो, कोई भी पुद्रत के कारून को कोई बना सकते हैं, तो ये जानूं के तभी तो आपको वास्ते विक्ता मानूं होगी, कि दुनिया क्या है और कैसे चलती है, नि तो कोई कहेगा कि राम चलाते हैं, को कोई कहता है माविर चलाते हैं, कोई कहता है सिव चलाते हैं, कोई कहता है स्वामियार चलाते हैं, ऐसा ही तहीं कहता है, मगर दुनिया खुद्रती कारून से चल गी है, कौन से कारून से हैं, और जिजने महत्पुर्ष हो गए, वो सभी खुद्रत के कारून के अंदर से, कि बना बना सकते हैं तो हमारी सोच किजिनी छोटी हो गई देखो जब सप्रदाई में आगे तो आगे निए भगवान दाख है भगवान परस्टना तो हमारी सोच क्या हो गई छोटी हो गई हलाकि राप कुछ कहते हैं कि मैं भी कुद्र की कानूं के आदि हूँ मा भी कहते हैं मैं भी कुद्र की कानूं के आदि हूँ क्रश्न कहते हैं मैं भी कुद्र की कानूं के आदि हूँ तो वो बड़े कैसे हो सकते हैं कुद्र की कानूं से हो जबते हैं मगर हम संप्रदाय से बाहर गए ही नहीं और इसी लिए कभी सरातन सत्य के बारे में सोचा तक नहीं और इसी लिए ये दुनिया की वास्तविक्ता हम समझ ही नहीं पाए हलाकि राम कश्रमाहरी जिसे महान पुरुस होने इस दुन्या के सनातन सत्य को समझने के बाद लोगों को सनातन सत्य ही बताया मगर उसके जाने के बाद वो सनातन सत्य सांपदाइक सत्य में मोर हो गया है तो बाद में वो सनातन सत्य नहीं रहा है जब आप कहोंगे के राम ने ये कहा है क्रश्ण नहीं यह कहा है – महविन ने यह कहा है कि लोग क्या कहाक है कि महविन ने कहा है ये माहविन ने बिनााया है आप समझें लें? तो हम हर बातों के इंदर ऐसी बात करते थे यही हमारी सोग本 थे और इसलिए हम वास्तवित्ता को समझ नहीं सके हम ने जब एक व्यत्ती को बगवान के रूप में बना दिया और सर्वसक्तिमान बना दिया तो पर दुसरे को व्यत्ती को तो हम मानेगे ही नहीं मानेगे नहीं मानेगे तो वास्तवित्ता समझ में नहीं आई कि अगर दुनिया में जो कुछ भी पैदा होता है जन्म लेता है वो क्या सास्वत हो सकता है कोई भी है मगर हम मानते हैं कि यह भगवान है और सास्वत है हम इनासी है मानते हैं नहीं नहीं है और यही प्रांती है हम यह भी कहते हैं कि भगवान का जीवन था और इसका अंद भी हुआ और हम इसको भगवान भी मानते है इसका जन्म जीवन मुत्वी है वो इंसान होता है कि करता हो इंसान के अंदर भगवान है इंसान भगवान नहीं है कि इनसान भगवान है क्योंकि भगवान तो चैतन्य है अभी नजी है साश्वत है उनकी हर प्रगार की सत्या साश्वत है और जो देधारी होता है वह तो विनासी है तंपर दिये और उनकी सत्य भी क्या होती है लिमिटर होती है हाक मेर तो आप इसको कोई कोई भी व्यक्ति को भगवान के साथ कंपर कैसे कर सकते हैं। महारपुरुस बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं। ध्यान ही बोल सकते हैं। विध्यान ही बोल सकते हैं। अभव ही बोल सकते हैं। मगर भगवान नहीं बोल सकते हैं। अगर बोलोंगे, इसके अंदर से ये टाइटल देने के बाद आपके दिवत में जो confusion आएगा इसका समाधान कहीं से नहीं दिलेगा तो इसलिए मैंने कहा कि दुनिया की सनातन सत्य को वस्तविता को फैट को युनिवर्सल टूथ को पुद्रत के कानूं को जब समझोंगे तो दुनिया के हर प्रस्लों का चाहे वो सामाजिक है चाहे धार्मिक है चाहे आध्यात्मिक है सभी प्रस्लों का पर्मेरेन सॉलिशन आपकों मिल जाएगा अब लोग क्या गलत है ये लोग की भासा है लोग की समझते हैं लोग की भासा है ये सीमंदर स्वामी भगवान वो लोग की भासा है लोग की समझते हैं ये मेरे पिता ही है ये मेरे बाताजी है वो लोग की भासा है वो ये भी कहते हैं उनका माता पिता है कि ये मेरे बच्चा है नहीं कहते हैं एक इसको बालक भी कहें वह करेंगे कि पैचानने का साहतक है वास्तर में हम जो साश्वत- liquid की बाद करते हैं चेथन सक्टि की बाद करते अविन्यासी सक्टिक की बात करते वह भगवाय नहीं है लोगी समस्ष आजнул है कि ऊब कुए सäसे करएंगे क्या है सानाथं सत्य तो यह लगवान बाता हूं मगर यह पर्मेरेंट सॉल्यूशन नहीं होगा किसी को मानने का तो अधिकार है आप समझे कि नहीं मगर आप प्रस्न करोंगे तुम्हें जो वास्त्रिक्ता होंगी वो बताओं क्या है कि इस आपका वेवार है हमारा भी वेवार है अगर मैं अपने माचा पिता को बंदन करूंगा इसका मतब यह नहीं मैं इसको भगवान मानता हूं कि यहां आप जो बोले थे कि कम है पुर जामी के सब्सक्राइब पुर्य को से तो झिए पृण तो मुस्लिक मुच्प प्रणाश द्रीटितो क्यों है की सिख जालॏं ज़ह 2 जो रहे फॉड़न देगे मोगाता है। अकास वरी हम लोग भगवान मान केते हैं, तो उससाब से तो उनका डेवलपिंग हमसे जादा है, क्योंकि वो एक जो सास्वात्ता तुह है, भले ना जाना, वेकि वो माता तो एक ही अल्गा, उससाब से तो हमसे जादा डेवलप पूरी हो, तो वही मुस्लिम कम्यूनिटी त तो हमसे जादा डेवलप पूरी है, बताओं मैं आपको, पहली बात है कि कोई भी धर्मती जो स्थापना होती है, वो स्थापना समझते हैं, स्थापना का मतलब होता है बिगी नहीं, तो आप विधियास पढ़ते हैं इसलिए नहीं मानूने सब को, मैं आपको इत्यास बताता हूं, मैंने सब कुछ कुरान, वाइबल, सब कुछ पढ़ा है, बैटपन से, दुनिया के तीस दर्मों का मुलबुद दर्मों का अभ्यास किया है, तब मालूम होता है कि बिगी नहीं कहा से, तो वैसे तो लोग, वो भी लोग पहले, महन पुरू है, तो राजा की प्रमपरा में, उस जमाने के राजा ऐसे थे, उनके पास सत्ता थी, उनके पास सईन्य था, और उसका हुकम चलता था, तो लोगों को क्या कहते हैं, आप हमको भगवान स्विकार, मैं भगवान कहों, या अल्ला कहों, या इस पर कहों, मैं ही कूं, और मैं आप नहीं मानों गया, तो हम आपको काट दिन ले, इस प्रकार की माननेता से उसकी उत्पति देए, तो फिर लोगों ने धर्मपरा माना तो ये तो सही, नहीं है, और ये लंबा चलेगा, नहीं, तो फिर उनके कहा कि, अभी आप अल्ला को मानो, और अल्ला आकार की रूप में नहीं हो सकता है, तो जो माननेता थी कि मैं मैं अल्ला हूँ, मैं ही भगवान हूँ, वो निकल आएगा, तो उसकी उत्पति ही वहाँ से हुई थे, आप समदें, समय में आया कैं नहीं, और हिंदुस्तान के अंदर, जो जो महालोगों है, राम प्रश्णों महाविक जैस जहाँ जीव है, वहाँ सीव है, जहाँ प्रकरती है, वहाँ परमात्मा है, जहाँ विनासी है, वहाँ अभिनासी है, तो यह अनुभाव से बताया, यह धर्मा डर्की उत्पति से हुआ है, और आज भी उनकी जो प्रकरती है, प्रकरती समझते हैं, उनकी प्रकरती यही होत अजारों साल की परपर रही रही है और यह रही थी तो इसलिए उन्होंने कहा कि अल्ला तो क्या कहा आकार के रूप में नहीं होते हैं नाम के रूप में नहीं होते हैं इसलिए कहा है अब समझें मगर अनुबाव से नहीं कहा है अब समझें और हमारे जितने भी महानपूर्स उन्होंने आत्मा को खुद का अमुखों किया और बाद में बता है कि आत्मा ही प्रमात्मा है और हमारे सब के अंदर वही आत्मा है और जहां जीव है पसुपक्सिक के अंदर भी वही आत्मा है और पैर कोधे के अंदर भी वही आत्मा है यानि एक आत्मा नहीं है एक ही प्र तो पिसीज भी नहीं है, मगर कही दर्म गुरुत कही दर्म में ऐसा बताया, कि हमारे अंदर आत्मा का आउस है, क्या बताया? तो वो इस्वर का आउस कहो, जो भी कहो, मगर ऐसा नहीं है, जिसके अंदर जो भी आत्मा है, वो संपून ही है, मगर प्रगट होता है आंसे क्या होता है संपुना नहीं होता है और जिसके अंदर संपुना प्रगट हो गया वो खुद ही और उन्हें प्रमात्माता मुझा कर दिया फिर बौरी तो आयुश्य कर्म के मुदाबित रहेगी तो कहने का मतलब यह है कि इसी लिए अपने जीवन के अंदर जहां तक हमने वास्तविक्ता नहीं जाने है वहां तक समझ में नहीं आता है तो हर बातों को पहले इधिहास जानों पहले इनकी उत्पति कहां से हुए एक क्रिश्चन दर्म की उत्पति कहां से हुए यह जानों की तो मालूम होगा है और यह सनातन दर्म की उत्पति कहां सुए तो कि सनातन दर्म की उत्पति हुई नहीं है वह तो सास्पत है व्यक्त वही रहेगा उसमें उत्पति और नास नहीं है तो समय समय पर क्रिया का आकार रूप रंग रस जो बाहर का बादिश्ट वह तो अलग होगा है गल्साँ मतलब देखने का मतलब होता है द्रिश्टी क्या बता है तो जैसे कि मैं सामने वाले को सुद्धात्मा देख रहा हूं तो वो द्रिष्टी है मैं तो एक तरह से उनको भगवान ही देखने के जैसा हुआ ना आप इसको भगवान कहों या ना कहों वो सुद्धात्मा है कि जैसे व्यक्ति को भगवान के रूप में जो जैसे कि सामने वाला या आप ही है सब्सक्राइब तो सुद्धात्मा को देखने का मतला है कि उनको मैं भगवान के रूप में देखना हूं द्रिष्टी से तो वो तो गलत नहीं है भगवान के रूप में देखो या रहा देखो सुद्धात्मा के रूप में देखो सास्वत के रूप में अरंग सक्तिवाला देखो बस तो जैसे भगवान को हम मावीर है मावीर को देखते हैं चेतन के रूप में वो गलत है महावीर के अंदर छेतन है, महावीर चेतन नहीं है, यह तो प्रतीक के रूप में है, लेकिन हम तो यह मांगे हैं, ऐसे महावीर पुरुसों ने खुद की पहचान कर दिया था, तो इसलिए हमारे में एक्जामपल रूप रहे हैं, क्या है, यह व्यक्ति ने ही खुद की पहचान कर दिया था, हां तो वो व्यक्ति ने जो अनुभव किया जिस व्यक्ति को हम सुध्धात्मा के रूप में देख रहे हैं उसी व्यक्ति को ने अनुभव किया तो हम तो उसी व्यक्ति को ही हम भगवान मान रहे हैं नहीं तो कहा है क्यों वहीवेट्टी ने अनुभाव किया है तो हुआन उसी निया कहा वो खुद कहता है कि मैं भगवान ने हुँ तो मुझन कानुभाव किया है यह अरुपों नहीं किया है, मैं अनन्सक्ति वाला नहीं हूँ, सु धात्मा अनन्सक्ति वाला है, मैं चेतन नहीं हूँ, सु धात्मा चेतन है, मैं अविनासी नहीं हूँ, सु धात्मा अविनासी है, यह अरुपों किया मैंने और मैं आपको बता रहा हूँ. तो अभी जो हम जो बोल रहे हैं तो अब जो क्या थे हैं वह तो शुद्धाक्मा को लख्स में रखकर बोलते हैं अधिक को लख्स में नए नए ने तुम पिले मैं अनन्त सक्तिवाला ऐसा सुध्धात्मा हूँ मरा अबым सब्सक्राइब जाती है जब आपको जैसे वेक्ति दिखती है क्या दिखती है वैसे सभी वेक्तियों में और सभी जीवों में सुध्धात्मा दिखेंगे तो आप सुध्धात्मा हो गए 24 अगर आपको शरीर देखता है कोई व्यतिका ऐसा 24 अगर वो शरीर में सुध्धात्मा दिखेंगे तो आप सुध्धात्मा हो गए आप संधें कि मेंूदु के और कभी सुधात्मा देखते हैं और कभी देख लेते हैं कि मानलयओव वह चोर है मतलब कपटी है तो यह कि इसको क्या बोलेगे मिष्ट चेतर चौर है जूठ बॉलने वाला है गुषा करने वाला है मार मरिबद करने वाला है वो प्रगृति है मगर उसके अंदर पर्मात्मा तो वही सुद्ध है मैं अच्छा पढ़ रहा हूं जैसे मैं एक बार तो सुद्धतमा देख लेता हूं दूसरी बार अग्यान्ता बस कुछ दूसरा चीज शरीर की रूप में उसको देख लेता हूँ, तो उस समय क्या बोला जाएगो उस इस्तिती को? तकलिब यह नहीं है के आपको चोर को चोर पोलते हैं, तकलिब यह हैं कि चोर के अंदर सुदात्मा नहीं देखते हैं, और तकलिब है। ओнить आप समझें के नहीं सिंपल बात यह है कि जो सरीर करता है इसके लिए सरीर जिम्मेदार है ऐसा व्यवार सट्या है वों मैंते हैं मकर सरीर के अंदर जो परमात्मा है उन्हैं ने तो नहीं किया गाया मैं हैं वह सबस्क्राइब करें के अदर सुद्धात्मास और इसको सुद्धात्माникомा में याने मुर्त में आमूर्त को देखो। मैं बात यही हु जिसने हैं मुछतों हैं आप भी हम है, वो क्या है? तो इसको देखते हैं, तो इसको तो नहीं देखते हैं, जो दलने के बाद भी रहता है, यह भी है, और यह नहीं है, वगर यह देखते हैं, यह नहीं देखते हैं, बसे यह ग्यानता है, यह लिलेट्यु सकते हैं और यह समय 限 को देखते हैं यह विनासी है इस अभी नासी है उनकी सब कौईटी विनासी है इनकी सब कॉलिटी आभी नासी है तो जो है वो दोलों देखोने वैग सोई छोर को चोर भी कहो और सदरशाचमा ऑसरफी काते हैं और जब चोर को चोर कहेंगे, तो चोर को चोर कहने में तकलिट नहीं है, मगर चोर को गुनेगार मानने में तकलिट है, वो तो कुद्रती रसना नहीं देखा आपको, चोर को चोर कहां तकलिट नहीं, वो टाइटल है, राजा को राजा गोला वो टाइटल है, मगर राजा भी कुद्रती कानूं से है चोर भी कुद्रती कानूं से हैँ और साउगार भी और तिनों के अंदर सुद्धात्मा खालु से को पड़ती हैं चलोज सक्थ कि यहीं तरहीन vn दैकय के रूप में रमात्लकों को देखा उन्यद्धार्मों महीं गुरुन में यहीं नीवघवान मानने को कहा अनमें और इसी कोई माना यह और भाइवत ने चोंब भी चोंब कहा अंदरबाहर दोनों चोंब कहा अलग नहीं किया कोई यह नहीं तो यह भी नहीं किया जो वहां करोंगे कि राम और राम के इंदर भगवान जो है वो अलगे क्रस्टन के इंदर भगवान ने वो अलगे क्रस्टन को तो जन्म हुआ मुर्ति भी हो गई के राम का जर्म होआ मृत्यु हो गया मागीप का जर्म हो लूगर मृत्यु हो गया मगर तीरों के पर्मात्मा साथ कंग है उसको देखो मगर जोर के अंदर परमात्मा भी शास भी उसको भी देखो मगर हमारी द्रश्टी अर्ध सत्या है और इसी लिए कंफिजन बना रहता है सबस्तर इत्रा को देखो मैंने कंभी कहा था कि राम ने कई-कई को दोसित नहीं देखा ब्राबर है कि नहीं और आप जब भी रामायन सुनते हैं जो कोई को दोसित मानते हैं तो आखिर दोनों में अंदर क्या है द्रश्टी का है क्योंकि राम को मानूं भी मेरे कर्मों का फाल है वो तो निमित है मेरे अंदर भी परमात्मा है वो ही परमात्मा भी कि अंदर है तो द्वेश करने की या दोसित देखने की धरूरा और दोनों का जो कर्मों का इसाब है वो तो कुद्रती रचना है और कुद्रत का कानून है तो यह बात जब समझ में आई तभी तो राग्वेश नहीं हुआ नहीं अगर सुद्धार्प में नहीं देखा होता तो बोला है कहीं नहीं किया ऐसा ही कहें कहना है तो सुद्धार्प में भी देखा और प्रकृति को पुद्रती कानून और पुद्रती रचना भी देखा तभी राग्वेश नहीं हुआ तो बात एक ही हो गई नहीं है आप सुनदे करें कि अनुभव का कई चीज तो पोगी सकता है On legal को कैसे मंखिए आपको आक्मा कानुभव हो चुका है उन्हों नहीं कहा कि भी आत्मा का अनुभव तो बता नहीं सकते हैं तो आप कैसे महम कैसे माले कि आपको आत्मा का अनुभव होगा है पहली बात यह है कि मेरे को आत्मा का अनुभव नहीं हुआ है और इस दुनिया में इस भरत खेत्रम में किसी को अनुबव लगी है क्या मताया आत्मा का अनुबव लास्ट वर्थ में ही होता है जो मैंने पहले किकनी बार बोल चुका है आत्मा की द्रस्टी परिफकों हो सकती है जैसे प्रक्रति की द्रष्टी परिफकों बुर्दी है ये चोर है, ये सावकार है ये घुस्से वाला है, हिराग वाला है त्वेस वाला है, उप्राम्रति एक द्रष्टी है ऐसे है, इसमें परमात्मा है इसमें परमात्मा है, इसमें परमात्मा है में पर्मात्मा है, सब के अदर पर्मात्मा देखो, तो आपकी दृष्ट्टी क्या होगी? परिप्रकॉ्ड होगी. पर्मात्मा का अनोग को होगा? लास्टय़ अज्ट। वे ऐसा कुझा लास्ट में होगा, तो के अभी तक आपका अभ्यास क्याถा? प्रकृति को ही सब कुछ मानते थे और प्रमात्मा को तो मानते नहीं थे, यानि ब्यक्ति के अंदर प्रमात्मा है, वो मानते और नहीं मानते तो देखते भी नहीं थे, है भी भी देखते नहीं थे, अभी आपको मालू हुआ कि प्रकृति भी है और प्रमात्मा भी है, आत्मा कर्मों के आदिम नहीं है, तो दोनों को देखो, प्रक्रदी कुद्रती कानून के आदिम हो सकती है, प्रमात्मा कुद्रती कानून के आदिम नहीं है, तो दोनों को देखो, वगरम, एक ही चीज को देखते थे, यह हमारा पजल प्राइब, तो देरा टू व्यू दूसरे बात, कि जिसको अनुभव होता है, वो अनुभव, आत्मा का अनुभव तो बता नहीं सकते हैं, मैंने पेले भी कहा था, कि आत्मा का अनुभव वो बताने की चीज नहीं है, मगर अनुभवी पुरुस, आत्मा की अनुभुती करने का, जिस मार्ग पे चला है, वो मा अनुगों का मतलब ही है अनुगों करना तक अगर मैं कहूंगा कि यह जो सुगर है वो मीठी है फिर मैंने आपको एक्सपेंड कर दिया मीठी मतलब किया आपने कभी सुगर नहीं खाई है दो मैंने एक्सपेंड कर दिया कि सुगर मीठी है जुगर ऐसे मिठी है आपकी जीव में रखंगा तो आपने आप अलुभव तो अरुभव को एक्स्पेंड नहीं किया जाता है मगर अरुभव की प्रोसेस बताया जाता है क्या बताया जाता है प्रक्रिया कि मिठास का अरुभव करना है तो कोई मिठी चीज खानी पढ़ेगी तो आपको अरुभव का मिठास का मगर मीठी चीज का अरुबव है वो तो मैं explain जब कोई माताजी को पुछेंगे कि आपको आपके बच्चे के ब्रती कितना प्यार है तो वो बताएगी कि मैं बहुत प्यार है बहुत प्यार है ऐसा पताएगी या तो दो तीन एक्जम्बल दे देंगी तो अगर दो तीन एक्जम्बल देते इतना प्यार होता है तो प्यार को एक्टन करने की तोड़ी चीज है ये तो अनुभव कहते हैं कि इस प्रकार का मेरे का अनुभव होता है मगर प्यार जो चीज है वो हम दिखा नहीं सकते हैं कलने कि वा से प्रीफ प्रोंब़े बदीए क्या क्या होती है में आलो कि प्रो pendulum बता सकते हैं तो हर अनुभब य्यानीन ओधिंपोरुजद भी अनुभब की प्रोसेस बताते हैं ऑनुभब तो को करने की चीज़ हैं और जहां तक मूल आत्मा का अनुबव नहीं होता है वहां तक अभी जो अनुबव है वो अज्ञान को नास करने का अनुबव है उनके साथ आत्मा का लक्स पका करना आत्मा का लक्स पका करो अज्ञान का नास करो आत्मा का लक्स पका करो अज्ञान का अभी तक अज्ञान को ही हम ज्ञान वानते थे और अज्ञान की प्रगति को ही हम प्रगति मानते थे, बाहियों प्रगति को ही हम प्रगति मानते थे, अभी अज्ञान को नास करना और सुधात्मापत को मजबुत करना इसको आप प्रगति मानोंगे, तो दोनों की द्रस्ति क क्या हो गई? एक चेंज हो गई. आप संब्गें ने? तो हर बातों को मैंने सिध्धान से रखा है. क्या रखा है? पहले भी मैंने बताया है. आत्मा का अनुभव इस काल में, इस कह्यों में किसी को नहीं होता है, मगर आत्मा का जो द्रस्थी कौन है, आत्मा की जो हन्यता है, आत्मा का जो लक्स है, वो पक्का हो सकता है, क्योंकि वो सास्मत है, अगर स्थरीर का लक्स पक्का करेंगे, मैं किसी का पती हूँ, पत्नी, बच्चा हूँ, बच्चे हूँ दामाद, बभू, कोई पी रिलेस्मिंट पका करेंगे, सास्मत रहेगा, मगर में सुध्धात्म पका किया, इस आउधार में 10 पर्सन, तो आज आईट नहीं आएगा, क्योंकि सास्मत का अनुबव पार करते हैं, सास्मत का अनुबव पका किया है, यह प्रक्रति का है, प्रक् परक्र बन गे, गोल्ड मेडालिस, फिर 14 साल प्रैक्टिस किया, फिर एक्सपार हो गय, फिर पैदा हुए, फिर पाश साल हुआ, फिर बाल मंदिर, बोलते नहीं, तो अनुबव पार गया, तो यह अनुबव सास्में है, तो बात को समझो, इसका अनुबव आता है, इसका अनुबव साथ में नहीं रहेगा, चाहे एंजिनेर एं, डॉक्टर एं, चार्टर एं, यह भी अनुबव साथ में नहीं आएगा, यह अनुबव आएगा, क्योंकि यह सास्मत है, यह सास्मत, तो टेम्पररी का अनुबव भी टेम्पररी तो होगा, और सास्मत का निकल जाने के बाग की शरीर है, उसके value. आत्मा है तब शरीर के value है, या सुनो. शम्रेजि जीसे अभी आत्मा के बारे में बतला रहे हैं, कि आत्म अत्मों जितने भी चिछवधारी है, च्छेतन जीटे कहते हैं then failing एक हम जैसे चेतन हैं वैसे हाथी की चेतन है और चिटी में चेतन है हाथी में चेतन है हाथी चेतन मत बताओ हम जैस नो हमारे में चेतन है हमारे चेतन सरूप होने का चेतन होने कारण आत्मा के कारण ही चेतन उखालाता है तो दूनों के सरूप में जैसे हां चीटी के अंदर जो आत्मा कत्व होगा उसका क्या सरूप हो सकता है और हाथी के अंदर जो आत्मकत्व है तो क्या आत्मा छोटा बड़ा सुच्मा विशार आत्मा भी हो सकता है क्या अल्चुकि हम सुने हैं आभी जैसे महत्मा से कि आत्म तत्व है वह उसका कोई छोड़ा बड़ा निराकार भी है चोड़ा भी हो सकता है इस पर खुड़ा शर सकी जिए गाइए मुल आत्मा आकार स्वरुप नहीं है क्योंकि वह जड़ तत्व से नहीं बनाएं जड़ तत्व का आकार होता है चेतन तत्व का आकार नहीं होता है मगर चेतन तत्व उग्णान प्रकास स्वरुप है कौनसा प्रकास यह जड़ प्रकास नहीं है यह जड़ प्रकास है क्या है जड़ प्रकास और आत्मा के अंदर ज़़ प्रकास है कोई भी चीज को उनकी हालवी से जान सकते हैं मान सकते हैं फील कर सकते हैं इसके पास एक आप रुपेला को फिर नहीं करेगा, करेगा, यह करेगा, समझे के नहीं समझे, सरीर करेगा, यह नहीं करेगा, यह आत्मा है, महालाइब है, मगर उसमें चेतनता है, नहीं है, तो आत्मात अत्मकाय जो स्वभाव है, वो ग्यार प्रतास है, क्या है, और ग्यार प्रतास जैस कुछ से पात्र होता है उसी प्रकार का कैफ उनका आकार नहीं है पुआब में हिजना वह किसी रेडिय क्या मता नगया मताओ नंत जीसे पानी होता है तो पानी मट्की में और कैसा हो गया और ग्लास में बढाता है फुर्ट और क्यों बढाता है डा पिशमates परिवरतन हो जाता है उनका खुंका है नहीं है पाट सीस होल कर दिया तो प्रूश में एक होल कर दिया तो इतना बाहर निकलेगा ने फिर पाइस होल कर दिया तो और पूरी मटकी भोड़ दी तो तो वो तो वही का वही है उनकी साइस कम ज्यादा क्या होई कुछ बाद समझ में नहीं आएगा कि किताबों में सब कुछ लिखा है मगर किताबों पढ़ने वाला अनुभवी क्या होना चाहिए तभी वो किताबों के बात सही माइने में समझा सकते हैं नहीं तो आप समझोगे बुद्धिस है तो कंफिस हो जाओंगे फिर आपको कोई आ गलत नहीं है मगर लिमिटेड है तो जिसका दर्शन विशार हो गया है और जिसका दर्शन का बेज है शर्ण शक्ति तो इसलिए उनकी बात जो हो वो प्रवार हो जाती है क्या हो जाती है नहीं होगा। तो आत्मा की साइस नहीं है खेडी के और आथे के मुदाबिग, वगर प्रकास की रेडियस है। अब समझे नहीं? मेरा प्रसना है कि हमें स्वयम की प्रकूत दिखा स्थूर दोस्त और सुख्ष्मत दोस्तों दिखाई देता है। परंतु शुॖ्ष्ma दोस्तों नहीं दिखाई देता। अथीजुख्ष्मत दुरस नहीं दिखाए का। वह कैसे दिखाईदेगा। बुपिया समझाएए आथीजुख्मत दोस्तों की बाड़ समझने आजते। ताकि सुख्ष्मा दोस का मतलब क्या है? जैसे कि स्थूल दोस तो जो हम किसी के साथ बेवार में कर रहे हैं, वो तो दिखाएदे देता, उसके अलाए वो भी समझ में आता है कि किस ग्रथि के चलते इसके साथ ये दोस हुआ और उसके अलाए अधिस्थ सुख्ष्सतम जो दोस है, कारिज ये एक्जांपल दोको Gramме हो साथ – क्या长, कि आप ये सुख्ष्मा जोस है है ये सुक्ष्मा कदोस है और वोक्त अलाए तो एक्जांपल दोटीनों कहते कि कर दम होगry बसक्त इसको थूल केहते है इसको सुक्ष मों कहते है इसको ऐ इस सुक्ष मों कहते है एकसा auntie किरी में हां जिए स how the bulTrbor उना की साथ में किसी बात को लेकर तो हो गई तो ये इस थूल दोस्ट क्यों मुझे दिखा दिये कि इसके सा अधसना के सुक्ष मों शुक्ष में हुआ कि यह भी समझ में आ रहा है कि इस ग्रंथी के चत्य इसके साथ तक्रहाट हुआ. लेकिन क्यों हुआ, यह कारण कैसे हुआ और कहां जो ग्रंथी पुटी। यह भी समझ में आ रहा है. दो सेठों, वैसे ज्यानि पूरुष दाल्या में सुख्ष्म शुक्ष्मतय나inarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinarinar otherwiseonia mi own word. अभी सिर्फ सुनो, अभी, में, अप्रस्टोडा होगा, जो सुनते हैं, उनको इतर मिलना चाहिये, यह मेरी सोच होती है, सिर्फ आपको समाधान नहीं देना है, सिर्फ आपको तो देना है, मगर लाखों लोगों के अंदर और प्रस्तन नहीं उठें, उस प्रकार से मैं उतर देता है। क्या है, स्थूल, सुक्ष्म और कारण, क्या बता है, स्थूल, सुक्ष्म और कारण, स्थूल दोस का मतलब होता है, जो पार्च इंद्रियों से अनुभों में आता है, वो स्थूल दोस है, सुक्ष्म का मतलब होता है, अंदर जो विचार है, मन, बुध्धी, चीत और देख सकते हैं, तो स्थूल और सुख्ष्मत और तिसरा हुआ कारण, कारण दोस, कॉस, जिससे नए कर्म होते हैं, वो दो प्रकार के दोस हैं, सुख्ष्मतर और सुख्ष्मतर दोस हैं, वो संसार के लिए लायक और सहायक हैं, और सुख्ष्मतर तम हैं, वो मुख्ष के के लिए कर्म करते हैं यहां संसार को समाथ करने के लिए कर्म करते हैं मुक्स्मार्ग के लिए लायक और सहाय वो सुक्स्मतार है और मुक्स्मार्ग के लायक और सहाय वो सुक्स्मतार है और मुक्स्मार्ग के लायक और सहाय सुक्स्मतार है इस प्रकार के चार प्रकार की केट उसको कहते हैं कारण, क्या बोलते हैं? स्थूल, सुक्स्मा और कारण, जिसके आधार से नया सर्जन होता है, क्या बता है? सर्जन. स्थूल और सुक्स्मा को विसर्जन का दो ब्रांच है, विसर्जन का और कारण वो सर्जन का दो ब्रांच है, सुक्स्मा तर और सुक्स्मा इ मगर आज तक हम, क्योंकि जो बात आपको प्रैक्टिकल समझ में नहीं आएगी, क्योंकि किताब हो की, और ग्यानी पुर्ष से जब कहा है, तब इसकी मर्यादा होती है, कैसे मर्यादा होती है, सामने वाहा रिक्ति में प्रसन किया, उन्होंने उतर दे दिया, फिर आर्गिमे नहीं है, क्या नहीं है, तो इसलिए मैंने सब कुछ क्लियर कर दिया, यह जो मैंने उतर दिया, वो आपतवाणी में नहीं है, चाओध में से एक तापतवाणी में नहीं है, आप समझे नहीं, तो प्यूंकि बाकी की बाते जो अलभवी पूरुस होते हैं, वो ही बताते हैं कि वो क्या कहना चाहते थे मगर उस समय जिस वेक्टी ने प्रस्थन किया उन्हें उत्तर दिया और समझ गया कि बगावर है तो फिर बात में आगे की बात नहीं निकले कि अब समझे कि नहीं अब समझे कि अधार्म तो मैंने दिया कि पाचों इंद्रियों से जो अनुभाव करते हैं वो स्थूल दोसा है क्या पताया और मन बुद्धी चीत अहंकार अंतस कर्म में जो अनुभाव होता है वो कौमसा दोस है सुक्स्म दोस वो बाहर दिखता है नहीं है और तिसरा दोस है कारण दोस कारण का मतलब होता है नए कर्मों का सर्जन करना है पताया संसार के लिए लायक और सहाई कर्म बनाना चाहाँ वो संसार की लायक और सहाय कर्मा बनाना वो मनुष्य और सहायक है। चारो गति में घूमने का कर्म बनागा। वो संसार के लिए लायक और सहायक है। इसको कहते हैं सुक्स्मतम। मोक्स्मा के लिए लायक और सहायक है। परकुंसे होते हैं कि मैंने को आत्मा का नुभव करना है। इसके लिए मैने को अनुभवी घ्यानिक रूस मिले। मेरा जिमन केवर आत्मा के बारे में ही सोचे शोचे और lun lawn करे। संसार में मेरे को जो कुछ मिलना है ये सरीर चलाने के लिए जीवित रखने के लिए उसमें मेरी कोई प्रायोरिटी नहीं है मेरी प्रायोरिटी से बिसका है मैं अपने खुद के आत्मा का कैसे अरुम हो कमी इसके लिए माता-पिता भी ऐसे में भाई-बेन भी ऐसे मिले, परिवार भी ऐसे मिले, स्थल भी ऐसा मिले, गुरु भी ऐसा मिले, ग्यानी भी ऐसा मिले, ताकि मैं खुद की पहचार करक्तों। मेरा संटर बोगिया है, खुल की पैचार, संसार की पैचार, संसार की प्राक्ति नहीं है, तो वो मुक्ष मारकी जिनायक और साहर होंगे। तो वो दोस में कैसे आएगा? दोस का मतलब जो बीच डालोंगे तो दोस ही कहेंगी कि भल आएगा। कर्म को क्या कहोगे? कर्म को आप दोस कहोंगे या मुक्ति भाव से तो जो आप तो आगने, शुक्समतर कर्म है या शुक्स्मतम कर्म तो कर्म को दोस कहेंगे, जिसका अफ़र Гलाया है? तो वहां पर दोस कैसे बन रहा है दोस नहीं बनेंगे तो राम कर्ष्ट वाविर का अंतीम भर्थ कैसे होगा अच्छा वो भी एक भाव भाव नहीं है तो पाट वही हो गए लास पर्थ की चाहिए तो सही के नहीं और जो संसा के लिए हम दोस कर रहे हैं वो किसी स्थिती से कर रहे हैं कैसे मदब हो जाता है बाहर की चीज़े माँते हैं या यह भी बाहर की है और यह दिखता है वह भी बाहर की है सरीर ऐसा चाहिए, स्वास्य ऐसा चाहिए, पुरुष चाहिए, स्त्री चाहिए, बच्चे चाहिए, पती चाहिए, परिवार चाहिए, खाना, पिना, पैसा, साधन, संपती, बंगला, मोटर, जाड़ी, नौकर, जाकर, यह चाहिए, यह क्या रहेगा, संसार के लिए लाया को इसमें आत्मा की बार नहीं नहीं तो वो सुक्ष्पत्ता है वो भी कर्म है इसका भी फ़ल आएगा है अत्तर ये दोनों दोस में ही किने जाएंगे जो कर्म का फ़ल आएगा वो तो दोसे है माविट को जन्म देना पड़ेगा ज्यों किना कर्म कर्म से तो भले वो लास बर्द का कर्म था बाद में मुक्स में चले गए राम भी मुक्स में चले गए मगर वो लास बर्द का भी तो गर्म था नहीं इसे नया कर्म नहीं बना क्योंकि वो मुक्स मार के लिए लायक था तो बाद में तो मुक्स होने बाले थे मगर संसार के लि तो इसलिए हम सबको कहते हैं कि अगर आपको भावना करना है, प्राथना करना है, तो बार बार दिन में यही प्राथना करोंगे, सुख दुख्या संजोगों में कही परवाद्मा, मेरो को मुक्षमार के लिए लायक और सहाय संजोगों, प्राप्त हूँ, प्राप्त हूँ, यही प्रावना करते रोखो, कोई दुख देता है, कोई सुख देता है, कोई मौ का वातावर है, कोई टेंशन का वातावर है, हब सभी परिस्ति में, क्योंकि सुख भी मेरको नहीं है, संसारी और दुख भी नहीं है, यह सब माया की जार है, क्या है? आप सुम्गें ने बास्तर में सुख नहीं व्यक्ति खुद की जिम्मेदारी तो नहीं ले सकता है और फिर क्या करता है सुख के लिए पत्नी की जिम्मेदारी ले लेता है कुद की जिम्मेदारी नहीं लेता है मेरा जिम्मेदारी तो कोई आसान बात नहीं तो फिर दूसरे की जिम्मेदारी क्यों ले लेते हैं फिर आते हैं बच्चे अभी कहता है में क्या करूँ पहले अकेला था तो मैंने सांती से नीद आती थी किसी के लिए सोच नहीं देता है खाना पिना और सो गया मगर किसी ने कहा कि सुख तो साधी करने में है तो फिर कर दिया अभी दो किचिंदा करो मैं तो खाऊंगा इसको भी खिलाना पड़ेगा फिर बप्पी भी आई फिर बच्चे आई अभी मेरे को भी खाना इसको भी खिलाना और बच्चे कोपी खिलाना फिर में कहता हूं अभी संसार में भाग जाऊंगा तो फिर भाग सकते हैं क्योंकि जिम्मेदारी आपने लिया माया की जान से कैसे कौंसे माया की जान इसमें सूख है ऐसा अमान कैसा है तो इसी दिये कहा, कि भी, आपके कर्मा ऐसे होने चाहिए, जो मुक्समार के लिए लायागोर साहाव है, तो सभी विक्तिया आपको क्या करेंगी, लेकि भरी जंटी देंगे, आपको आगे जाना है, जा सकते हैं, हम तो कोई देख कर देंगे, लेकिन वावर, तभी कभी प्र सान मिल रहा है, मतला, मतला कि, जैसे मैं अपने भाव में सोच रही हूँ, आगी मुझे शुठात्मे के सिवाय संसा की कोई भी चीज नहीं चाहिए, उसके अलावे जैसे परिस्थित्या मुझको इस साथ मिलते जा रही है, प्रकिर्थी की, तो अंदर अंदर, प्रकिर्थ होने लगता है, मगर एक्जाप्फल दे दो लें कि, कि, अरे, मैं तो बहुत अच्छा कर रही हूँ, कि मुझे शुठात्मा के पढ़ पे चलने के लिए, आगे मात मिल रहा है, मतलब इन लगों से तो मैं आगे बढ रही हूँ, ऐसा गर्वरस पैता अंदर ही अंजर होता ह और एक प्रकृति वही पर डारती है, कि लड़ू तो खा रही है, लेकिन दीरेगी तो बता चले है, ने, वो तो बढ़ावर है, ये, देखो, सबसे पहली बात ही है, संसार का मार्ग और आध्यात्नों मार्ग की पहले बढ़ी बाता समझे लोगती है, संसार के मार्ग में प अपनी पसंद की चीद को पाना, इसको क्या मानते है, और आध्यात्म मार्ग में अग्यात्ना को मिटाना, इसको प्रकती मानते है, यहां पाने की बात, तो अखकार कब आएगा, आपने तो पाया तो है ने, अगर आध्यात्म के मार्ग में है, तो सिर्फ आध्यात्मा मैं पाने की बात नहीं है, क्यों पाने की बात नहीं है, क्योंकि मैं तो आत्मा हूँ, मैं अलम सक्तिवाला हूँ, मैं अभिनास्री हूँ, मैं चेतन हूँ, मैं अलम सुक्वाला हूँ, तो फिर क्या करना है, जो हूँ, इसका अंभव करना है, पाना हूँ, और यहां नहीं मेरे तू एनियाई का kardyn में, और कोई चीद पाते हैं? तो इसमेए आनन्द रसोक की बात नहीं है, लगार की बात ऑर कोई चीद पर आपतWithout मेरे संपती इतनी है, मेरी संथाइज नहीं है क्योंकि मैंने बाहर से वह तो मैंने क्या पाया वह तो ने प्रकृति में हो जाता है तो प्रकृति में होता है वो तो कुद्रती रचना है और वानिक बश्यत आप भी होता है हाँ अगर वो प्रकृती की बात है ने इसमें परवात्मा बीच में है नहीं वो मुष्का मार्क भी नहीं है जैसक्चिला जैसक्चिला या और या जैसक्चिला या जैसक्चिला जैस सब्सक्चिला मैंने नहीं सुना है इसके, क्योंकि मैं तो बारा सार उनके साथ था, दादा भगवार के साथ, तो हो सकता है, ऐसा कोई प्रेटिकल नहीं है, कोई किसी का अंभव नहीं करा सकते हैं, मार्ग बजा सकते हैं, यह ब्रहांती पहले निकाल जो, कि कोई भी विक्ति किसी का अनुभूति का अनुभूति का मार्ग दिखा सकते हैं, क्रस्टन भी अपने को आत्मा की अनुभूति का मार्ग दिखा सकते हैं, अगर मैं आपको अनुभूति का अनुभूति का मार्ग दिखा सकते हैं, अगर मैं आपको अनुभूति का अगर मैं आपको अनुभूति का इस ब्रांदी की बात है, जो भी है, ब्रांदी है, ब्रांदी है, करेक्ट नहीं है, वो सकता है, वो ऐसा कह सकते है, कि भी आप स्रीमंतर स्वामी है, वो स्रीमंतर स्वामी को मालो, क्योंकि ये वर्तमान दिधन करते हैं, ऐसा वो समझा सकते हैं, आप समझा ने, लगर इसका अपर नसंदार का मतलब वह दिखना, वहाँ पहुच जाना, इसका अभगाव करना ये पॉसिबर नहीं है. और कोई कहता है तो रिलेटिव सत्या है, सानादन सत्या? नहीं है. और वहाँ सत्य में कोई वह बहिस का कना है, ब्रनेक के जानेकिनाद सत्या, मतलब आपकी माननेता का सत्या है, नहीं है, मानननेता कह सत्या है, और की मरजी की बात है, हम इसको किसे माया कर सकते हैं। आप समझे नहींabhan walaam івर नो का ओजन हो जनाएं कि सप्क्राव। भूर अंदर जमिन आस्मान लगें। आत्मग्यान का मतलब होता है, मैं आत्मा हूं, वो सरीर होके भी मैं मानता हूं और अनुभव करता हूं, इसका मतलब उस समय मन बचन काया की जो अनुभूती उनको होती है, वो मेरे को नहीं होती है, मगर मैं आत्मा में नहीं हूं, मगर मैं शरीर में नहीं हूं, क्योंकि मैं तो आपको simple example ताकि आपको बात समन्निया दोनों बच्चे बाहर जगड रहे गुसा कर रहे फिर मारा मारी कर रहे और पिर चिला रहे आप गर में बैठे हैं गर में बैठे है ये बच्चे की आवास सुनी आपूर देखा कौन जगड रहा है साथ मेरा बच्चा भी हो सकता है आप नहीं देखा और दोनों मारा मारी कर रहे थे, मगर दोनों में से एक भी आपका बच्चा नहीं था, आपको क्या होगा? प्रिया नहीं हो, आधार रहन पर एक गंडे के बाद दूसरे बार ऐसे आवा जाए, दोनों बच्चे लगड रहे थे, आप नहीं दूसरे बार देखा, इस में से एक बच्चा आपका था, फिर क्या होगा? प्रिया होगी थोगी, मन पे प्रिया होगी. तो बच्चे से होई या आपके बच्चे से होई? अपने बच्चे से होई. बच्चे से नहीं होई? मेरा बच्चा से हुई ने, बश्तो ये क्या है, मान में था, बच्चे से नहीं हुई है, मेरे बच्चे से हुई, आप सुन्दों पेले, मेरा एक्जाम्पल ध्यायम से सुनो, बच्चे से नहीं हुई आपको, मेरे बच्चे से हुई, तो मेरा बच्चा वो connection है, बच्चा वो connection नहीं है आप समझे करने हैं तो तो मेरी बात हो गई तो क्या हो गए आप दिन तो अगर यह सरीर मेरा है तो फिर मेरो को मेरी तो बात बच्चे की नहीं बात मेरा है वो विलिंग है सरीर मेरा है वो क्या है? अगर सरीर मैं नहीं हूँ, मैं सरीर से मुत हूँ, तो सरीर की एफेक्ट मेरी एफेक्ट, बस इनको तो आएगा है, नहीं है, इनको तो आएगा है, सरीर तो कर्मों की भुगतार का साधर मात्र है, तो इनको एफेक्ट आएगी के नहीं, वो तो सब्देक्टी नह अगर आप सरीर से मुक्त रहते हैं तो शरीर के एफेक्ट आपको नहीं होती है और इसको कहते है कि मैं आत्म में रहता हूँ आत्मा मतलव मैं सुध्धात्मा हूँ वो द्रश्टी में pm मैं शरीर हूं मैं संध्राइव ट्रस्टी में कि पत्नी होने की रूईक नहीं समय थूम्होइं चाई को saadhi Kiaओ हउने की पत्नी क्या होगा अभी जीवन जीवाइब पत्नी किसको कहते रहें और पति, बोलते नहीं है, अनुभू होटा है, अम कहते हैं पत्नी हो गए नहीं हो गए अभी तो टाइटल मिला है, जब 70 गुजारओं के साथ में बान्द बालोंगा, के पधी किसको कहते है या पधी किसको कहते है, तो टाइटल अलग चीज़े है और मैक्चुडिटी अलग चीज़े है, तो हर बातों में समझ लग पड़े है, आत्मा हूँ ऐसा मानना एक अलग आत्मा का हुआ है तो आफ ने शुरुआ किया मैं सरीड नहीं मैं आत्मढ गूल小火 इसको आत्मग्यान भोर सकते हैं, क्यों ग्ना का मड़ना हूँ अइसा आपने माना, जाना और समझेने की कुछिस क्या और सबस्था में इस ग्यान का आपने उपयोबी किया, तकल आनू अ अगर आत्मा का रूंगो हो गया तो प्रुसात की जरूती नहीं है तो यहां का जो मोख्ष है अज्यांती बोला जाता है तो इतना जान होने से मिल जाएगा क्या जैसे सरीर से मैं अलग हूँ इतना अज्मा हो गया तो यहां का जो पहला मोख्ष है वह मिल जाएगा कि हास सभी प्रकार का अगनाद आपकी द्रश्टी में निकल जाएंगा तो तो क्या बताया सभी प्रकार अग्याय अंघ्यां निकल जा यह है तो आप कलो होगा पहला लिटस्त फिर बार-बार कोंगे कि मैं सरीर नहीं आ पर केंते ही ना मैं सरीर हुँ पिर कहता है ना ना मैं सरीर नहीं पिर रेह केता है संपती मेरी है तो यह तो अज pewnah लेक्स मगर पहला जनवर्ण में होता है अजय कमकाया स्वात कगसर परफिर अजय कोंता है तो दो प्रकार के मुक्ति हैं, पहले अज्ञान से मुक्ति, तो जब ज्ञान देता है, तो अज्ञान से मुक्ति की सुरुआत मुक्ति है, एंड आपको टाइटल दिया जाता है, तुम सरीर नहीं तो सुधात्मा हो, तुम जड़ नहीं चेता हो, तुम टेमपररी नहीं परम अग्यान को बहुत बढ़ा बंदार हो तो बहुत बढ़ा बंदार है क्योंकि इतना लबेट आए हमें, तो सभी प्रकार की अज्ञान से मुक्ति पाना पढ़ेगा है, तभी पहली मुक्ति होती, क्या होता है, पहली मुक्ति तभी यो लोग ज्ञान से, लोग क्या कहते हैं, कि ये दुनिया कैसे चलती है, मैंने बना ये दुनिया बिलिप से चलत तो बोलता है स्वावी ची यह मान्यता इतना बड़ा काम करती है। मैंनों बला आप क्या समझते हो मान्यता की तागा क्या समझते हो। एक बार साधी कर दिया इस साल की उम्रह में और 70 यह के रिस्वांजबर लेते हैं विकोज अप बिलिब। बोलते नहीं है। साधी के साथ फूरे फ्रलिया और 705 जिम्रह लेकिए। यह बिलिब का पावर कम है थिआ। ना तुम छोड़ सकें रहा शूर fazem cust ま Southwest मान्यता नहीं है। मेंनेता निया तो आत्मा का पावर कैसा होगा है। यो सास्हथ है यह तो भीलिब्ब का पावर है। आपना का पावर कैसा हो गया, जिसकी हादिरी में विलिफ है, आत्मा नहीं है, तो विलिफ है नहीं नहीं है। स्वामी जी, जैसे अनुभवी ज्यानी पुरुष अपने को, अनुभवी ज्यानी पुरुष मिलने के बाद, क्या ज्यान भिधी की जुरत है क्या? अनुपभवी ग्यानिपुरु जो उनकी जो मैथड होती है वो ही ग्यान है क्या बताया मैथड हाँ कोई भी इस दुनिया में ग्यान देने के लिए कोई स्टांडर्ड मैथड होती नहीं है माझन भवुपुर्व जिस प्रकार से वो ग्यान देते हैं आपने ऐस समय का मैथड हो जाता है अभी जो दे रहा है वहीं मेथर बोला जाए राम ने क्या किया था प्रस्रक एप उतार दिया माविश ने कैसे दिया प्रसा किया उत्तर यह यहीं और लागा दी जो सुद्धात्मा बोलाते थे वह को उनके माधियम से मैथट थी वह कोई भी मैथवर सनात्म सत्या नहीं होती है मगर हर अनुभविक पूर्ष की मौली मैथड होती है क्या होती है है इंपोर्टन मैथड का नहीं है इंपोर्टन वो मैथड से जो दृष्टे मिलती है उसका है तो मैथड के उपर मत जाओं मगर हम आज तक यही सोखते हैं कि इस प्रकार्ट मैथड से ग्यान लोंगे तो ही इसको ग्यान हैं वो आपकी मानियमान्यत आए। न राहू ने ऐसा दिया, न र कल राहून ने ऐसा दिया, न तो तो जिनीघया वह वह घिन्क कोरा है। सभी ने ऐसा विजी नहीं दिया और उसके बाद भी बहुत सारे ज्ञान ही हो गए अभी सिर में राभ चिदर हो गए राभ पुष्ण परम रमन महर सी ऐसे बहुत हो गए क्या लोगों ने ज्ञान नहीं दिया था क्यों कि यही मैथड थी मकर सभी आम भाईपूर्स यही प्रतिया का फॉलो करेंगे यह करेंट यह मैं कहना चाहता हूं आप समझें कि नहीं समझें बस हर आम भाईपूर्स के अपनी मैथड होते है ग्यान देने की सब्सक्राइब है बस तो उसमें मैथड को आप सनातन सत्य नहीं बोल सकते हैं आप से दिया हुआ जो ग्यान है अनुफव ग्यान वो हमको सनातन सत्य की ओर ले जा सकता है सब्सक्राइब हर ग्रति को यही कंट प्रता है और इसलिए मेरे को हर बात में फिर साइस को बीच में लाना पड़ता है क्या करना पड़ता है क्योंकि आपके पास रिलेटिव सत् और मेरे विजन में जरता है क्योंकि आपका विजन एलेटिव सत्य के में पर पक्का हुआ है तो बार-बार वुद बीच में आता है अब समझे नहीं कहीं लोग मेरे को कहते के स्वामी जी आप तो ज्ञान विधी कराते नहीं पिर हमारे ड्रश्टी कैसे बनेगी में ने त देने वाला अनुभवी होना चाहें, यह important बात, तो आप अनुभवी हैं, हमको उसको कैसे पता लगेगा स्वामी जी, आपके बाणी से पता चलेगा या कैसे हमारी तृष्टी में आये कि आप अनुभवी हैं, कैसी अनुभवी विक्ति का प्रवार ये होता है, उनकी हर बात मौलिक होती है, प्रमपरागत नहीं होती है, प्रमपरागत समझते हैं, जो किताबों में छभी है वो बात नहीं करते हैं, अपने अनुभव के आधार से, अपने दर्शन से सिध्धान्तों की बात करते हैं, प्रमपरागत बाते नहीं करते हैं, प्रमपरागत बाते करते है इसको साधू संत या सद्यासी बोलते हैं, या तो स्थूल वासा में इसको टीचर बोलते हैं, टीचर समझते हैं, जो सिले बर्स के मुताबित पढ़ाते हैं, नहीं समझना है, जो किताबों में जो लिखा है, वो सिले बर्स के मुताबित पढ़ाते हैं, इनको टीचर कहते हैं इनको अनुभवी विज्ञानी नहीं कहते हैं, अनुभवी विज्ञानी स्वयम होते हैं, उनकी जबान कैसी होती है, स्वयम होती है, और प्रमार होती है, प्रमार समस्त है, प्रमार होता है, तो अनुभवी विज्ञानी का प्रमार होता है, और दूसरी बात यह होती है, कि अ ज्यान या विज्यान मेरा है, ऐसा कभी नहीं करेगा। विशुन अनुभव मेरा है, विज्यान तो सनातन है. क्या है? आप समझे, फिज्द स्क्तर करोश्य नि कहें कि ज्यान मेरा है। और विज्द सनातन होता है, जो राम ने किया, क्रशन में बिए Simpson, माविर ने किया, ऐसे लाखों लोगों ने रुभव किया है, तो रुभव कर सकते हैं, इसका मालिक नहीं बन सकते हैं, और किसका रुभव किया सबने, ये दुनिया क्या है, सनातन सत्य, क्यों किया, तब भी तो अग्म्यान निकला, क्योंकि अल्यान क्या है, वो तो व्यवार सत्य है лай और वेबार शत्य को निकानने किर अगर सनातन शत्य समझ में नहीं आया तो व便हीं लेगा हुए हिने कोई रास्ता नहीं है तम करो जप लो पुल्यापार करो आरति करो कुछ को भी करो संसार को छोड़ दो मगर अग्यान नहीं जाएगा तो कि यह द्रस्टी का विशा है यह क्रिया का विशा है नहीं है और जब द्रस्टी में जब सलातन सत्य की द्रस्टी नहीं होगी तो व्यवाद सत्य लोगी अग्यान कैसे जाएगा अगर राव को छोड़के अगर आप माविर को मानेंगे तो भी अग्यान नहीं जाएगा माविर को छोड़के सीव को मानेगा तो भी अग्यान नहीं जाएगा सीव को छोड़के स्वामजार को मानेगा तो भी अग्यान नहीं जाएगा क्योंकि आपने अग्यान को चेंज किया निकाला नहीं है और जिजने भी नाम दोंगे ये सब रिलेट यूँ सकते है मगर जब आप परमात्मा की पहचान करोंगे कि मैं खुद ही परमात्मा हूँ और ये सभी जिवों के अंदर वो ही परमात्मा है तब आपने सबात्म सत्य की पहचान किया क्या किया बाकि तो नवार सत्य था मैं किसी कहा भाई हूँ बैह हूँ बाता हूँ पिता हूँ पती हूँ पतनी हूँ ये वेवार सत्य है तो वेवार सत्य से अग्यान जाएगा अग्यान चेंज हो सकता है अग्यान जाएगा नहीं, अगर मैं संसार हूँ या त्याजी हूँ, इससे भी अग्यान नहीं जाएगा, पुर्कि ये रिलेटिव सत्य है, मगर सनात्न सत्य जाने हैं, कि मैं कौन हूँ, मैं सास्वत ऐसा, तो वो कभी परिवर्थता नहीं होगा, हूँ, तो जहां तक सनात्न सत्य नहीं जानोंगे, वहां तक तो अग्यान रहेगा ही, और अग्यान ही संसार है, चाहे असुख कहो या, सुख कहो, मगर वो सुद्धर नहीं है, तो स्वामी जी ये दिन भर में हमको किस तरह का अग्यान अजिह रखना चाहिए, वो ही सासपस से दिका कि मैं सुधात्मा हूँ मैं कौन हूँ और ये मन में चिन काया और पांच इंडियों से दिखती हुई दुनिया वो कौन चलाता है बस भई आजर रखो न मैं चलाता हूँ न वो चलाते हैं न ये चलाते हैं ये सब कुद्रती रचना है किसकी रचना है ये सरीर भी कुद्रती रचना है सरीर के संजोग भी कुद्रती रचना है और सरीर का संजोग वेक्तियों वेक्तियों के साथ या वस्तु या वेक्तियों के साथ है वो भी कुद्रती रचना है क्योंकि कुद्रत का ही है और उसके अलावा पैदा होने के बाद जो भी माता पिता के फौम में परिवार मिला ग्यत्ती मिलेग, सादन मिलेग, समपती सता मिलेग, ये सब कुछ यहां ही रहेगा कि न तुम्हारा था न तुम्हारा है और न तुम्हारा रहेगा तो इतने से चला जाएगा स्वामी जी यह तो ऐसा लग रहा है लेकिन आसान तो नहीं लग रहा है न मैंने वही कहा कि जो आसार है वो डिफिकल्ट लगता है और जो difficult है वो आशान लगता है। और यही सबसे बड़ी विटम्रा है। मैं आत्मा हूँ और आत्मा कहना और सभी व्यक्तियों के अंदर आत्मा है वो आत्मा को देखना है और उड्धो करना नहीं वो difficult लगता है। यह मर्वचन काया यह कुद्रती रचना है और मर्वचन काया को चलाने वाले भी कुद्रती रचना है और सभी वेक्तियों के मर्वचन काया और उसको चलाने वाला कौन है तो इसमें डिपिकल्टी क्या है डिपिकल्ट इसको बोला जाता है कि अन्नोल वेक्ति के साथ साधी कर के seven years बिताना वो difficult होता है, वो easy लगता है, और तो easy है वो, यही तो सबसे बड़ी विटम ना है, जो easy है वो difficult लगता है, और जो difficult है वो easy लगता है, क्योंकि अभ्यास कहीं है उतारों सही है ने माना, ऐसा है, difficult नहीं है, मुक्ति के मार को बताने वाला अनुभवी पूरुष मिलना वो difficult है, क्योंकि अनुभवी होता ही नहीं है, अप्वाल समस्त है, अप्वाल होता है, सब किताबों के ज्यानवाले होते हैं, क्या होते हैं, अच्छे अच्छे प्रवचनकार, अच्छे अच्छे कथाकार, नहीं सब्सक्राता हैं। नहीं बोलते हैं, नहीं समझ में आ रहे हैं, राम ने जो भी कहा, वो सास्त्र में से कहा, क्रश्का बगवान ने जो भी कहा, सास्त्र में से कहा, महाविर ने जो कहा, सास्त्र में से कहा, तो कहां से कहा, जो बोलते हैं सात्र में से बोलते हैं। इसका अंतर मालूप होता है के नहीं होता है। समझ में आता है के नहीं होता है। एक सात्र में से बोलता है। इनका ग्यान लिमिटेड है के जो अनुभाव में से बोलता है। बोली है। इसका ग्यान अनलिमिटेड है। और जो सास्तर ने मोलेगा उसका गयार कैसा है। स्लिवी देविधे र northland dhsi दोनों की अपनी जगार पर सज़ी है, किसी को गलत कहने के बात नहीं है। मकर दोनों के साथ खौपेड़र नहीं हो सकती है। एक का ग्यान का आधार ही किताब है, और एक का ग्यान का आधार ही अनुब हो है, आप इस कम्बर कैसे कहोंगे? एक जो बोलता है स्वयम, इसे किताब बनती है, सास्त्र बनती है, और एक सास्त्र में से बोलता है, अभी दोनों का कम्बरिजम कैसे कर सकता है? वो जता है, एक स्वय अभू होता है, और एक परंपराज़त बाते करते हैं, क्या करते हैं? स्वाइ जी, जैस है जिलार्मि, अभी बहुत एक जियासा उठ रही है, कि आपने अभी मोक्ष की बात थोड़े दिर पहले की, बहुत जाना पड़ेगा, मगर में आपको को बहुत बहुत जाना पड़ेगा, मगर मैं आपको शौर्ड में बता रहा है यह जो पुरा भ्रह्मान है युनिवर्स के अदर तीन हिसा है कितना हिसा है तीन हिसा थ्री पार्ट्स एक है निगोद जहां रो आत्मा रो आत्मा समझते जिसे कौनी के अंदर रो गोड होता है रो गोड समझते ने जो कौनी के अंदर से पत्थर काटके हम इसका ज्वैलरी नहीं बना सकते हैं बना सकते हैं क्यों नहीं बना सकते हैं रो गोड है इसको प्रोसेस करके सुझ गोड बनाना परता है और बाद में आप इसका ज्वैलरी भी एक प्रोसेस के बाद करता हूँ ऐसे एक यहां निगोद है मतलब वो रोजोल है सोल मतलब आदमा मगर रोजों में है क्या है बिल्कुल डेवलोप्मेंट नहीं है क्या रही है मगर वो बारी के साथ है क्या है मगर वो वन सेंस है वन सेंस समझते हैं एक इंद्रिया मगर वो भी इंद्रिया इनैक्टिव फॉर्म में है क्या है इसलिए रो फॉर्म बोला क्या बोला एक इंद्रिया भी इनैक्टिव है यह जाड़ भी एक इंद्रिया मगर वो एक इंद्र मुं है कि दूसरा एक तीन लोग क्या बताता है मत्यों फृद्वादों और अधोन है यहतीन लोग इंव किमाय इसने जिए यह अलग गरर के जीव है मगर रोब होम से डेवलोग है क्या है रोब होम से डेवलोग है और तीसरा जो वेक्ती मनुष्य भव के अंदर सभी प्रकार के अगनाई को खतम कर देता है सभी प्रकार के अगनाई को और खुदी की अनुभूती कर देता है तो उनकी लिए सिर्दक्षेत रहें, निगोर, लोग और अलोग, लोकार लोग से पर, समझ्गा आ गया है, तिंक बात समझ गया, एक रोपोम है, यहां जणमर्ण की बात है, यहां चारे गती की बात है, और यहां चारो गती से खुप मण, बात में गती बहले हो जाते हैं, सम बाड़ा सबजेक्ट है। कि जो मूल आजमा है वो कभी असुद्ध होता नहीं है, मगर उसके उपर जो आवरण है, वो आवरण के आधार से वो सुद्धता की अनुभूती नहीं होती है, फिर बाद में जब भ्यभार रासी में आते हैं, तो एके इंद्रिय में भी उसको फिलिंग होता है, ये वांग स से पर एके इंद्रिय से लेके पंछे इंद्रिय तक का डेवलोक्मेंट भ्ता की, इंद्रिय अगनान का विकश, फिर मनुष्य में आता है, तो गुद्धी मिलती है, फिर बवह उद्धी ज्नी बढ़ जाती है, जो पारना चाहते, वो पास सकते है, आसी मेक्शुरीटी आ पुर्णय के आथार सो फिर उसको समझ में आता है कि मैं ने जो सबकुछ पाने का भात किया था सुख पाने के लिए ये सबकुछ मेंने पा लिया बाद में अनुबभ हुआ कि सबकुछ पाया है इसमें से कोई भी चीज में हम सुख की अनुदिय नहीं करते हैं मतलब यह सब कुछ के अंदर सुख है नहीं। फिर बात में वो प्राथना करते हैं अंदर स्वयल प्राथना करते हैं कि है परमात्मा अगर सच्चा सुख कहा है वो मेरे को बताने के लिए कोई अभभवी ज्ञानी पुरुष मिल दया है तो मैं उसी रास्ते पर आके चलू कि अभी तक तो मैं बुद्धी से मानता था लक् और फिर वो भाव करते हैं फिर पुर्णे के आज़ार से घ्यानी मिलते हैं इसको ध्रस्टी देते हैं कि सुख्त बहार नहीं अन्दर हो फिर वो अंदर प्रयास करते हैं और एक दिन को मुक्ति की और चले जाते हैं इसमें भी प्रोसेस होती है हर बात में प्रोसेस तो आप संदेना तो ये प्रकरिया इस प्रकार से होते हैं, यहाँ कोई चमदकार की बार नहीं है तो वर्षुधात्मा तो वर्षुधात्मा कहीं वही पार इस्थित हो जाती है और दुषे उन प्रवेश नहीं कर पाती हो जन्म नहीं हो, जन्म कैसे लेंगे? यह ऐसी सुध्धात्मा जो एक इस की पहुंच गई उसकी उतना जन्म नहीं होता, यह देधाई नहीं बन सकता, तो वो सुध्धात्मा कहा पर है उसका स्वरूप कहता है उनका ठीक आना क्या होता है? मैंने कहा जन्म नहीं है, जहां जन्म नहीं है ही नहीं, जहां यह आवस्ता है ही नहीं है, तो सभी लोग पहुंच जाएंगे तो, मगर ऐसा पहुंचेंगे तो? आप जैसे महत्मा जी मिले, स्वामे जी मिले, अब लखा दिये अपने, अब हम लख गए, तो फिर हमारा जन्म नहीं हो गए, सभी जीरने भी भक्त जन्हें है, वो जन्म नहीं के चक्कर से मूंट हो गए, तो यह फिर संसार में इस सिष्टी कैसे बनी? मैंने यह काने कि कितने भी महन पूर्श आएंगी और चाहेंगे, कितना सफर होंगे, यह तो व्यक्ती गत्रात है, देने वाला कितना भी समर्थ होता है, मगर लेने वाला अगर इसको डाइजेस्ट नहीं कर पाता है, तो देने वाला क्या कर सकता है? मेरे को राम मिले, र्ष्ञन मिले या माभिन मिले, इसलिए मेरे की मुक्ति हो जाएगी, ओ求 गैरंटी है यह मैंगर उनके पास मुक्ति का मार्ग मील सकता है, वर फॉलो करना और ना करना हूं सो नहीं है लोक Eldraged करने मार्द करते हैं। वो दूसरी बात होती है, वो मेरा परसनल सब्जेक्ट है, देना उनकी कैटेशिटी है, मगर फॉलो करना वो तो मेरी बात है, मैंने एक करूंगा तो अगर कोई वेक्ति कहेंगे कि भी आप स्कूल में जाओंगे, कॉलेग में जाओंगे, तो आपको डॉक्टर बना है, चाटर काम बना है, एंजेर बना है, लोयर बना है, तो आप फस्क्लास पर्स्क्लास सकते हैं, बड़ाबड हैं? मगर कितना मेनद करोंग जो आपको उपर मेरे पर है, तो सभी कातू नहीं आता है, क्यों नहीं आता है? और फेल भी होते हैं तो सर्म मतलब जाहिन नहीं किये, या प्रयास नहीं किये, या उसी सुदी में रहने की इच्छा मतलब करते हैं, इसलिए इस संसार, जो बार बार मतलब जो गयाम है, मतलब इसलिए हम लोग मुक्टी नहीं चाहते हैं, इससा मतलब है, चाहते नहीं यह नहीं, चाहते तो है, उस मार्क पे चलना नहीं चाहते है, और चाहते हैं यह तो परिणाम आएगा, हर लोग ऐसा नहीं के नहीं चाहते हैं, मकर सभी लोग मुक्ती का चाहने के साथ कंडिसर होती हैं, क्या होती है, कंडिसर समझते हैं, कि मैं अब जो पती बन जाओ, बाद में मेरे को मुक्टी चाहिए, परिवार को सेट कर दू, बाद में मुक्टी चाहिए, परिवेरे को स आप समझे के नहीं, याने मुक्ति कंडिशनल चाहिए, क्या चाहिए? अंकंडिशनल नहीं चाहिए, हर विक्ति को, आज ये विक्ति को अगर एक्जाम्बल देता हूं, कि कोई विक्ति कहेंगे, खिर्ण आपको मुक्ति के मार्ग में, मुक्ष के लिए लेने के लिए чувств के लिए आपके पास आया हूँ. क्या आपको इच्छा है मढ़ने की, बोला नहीं डिशे मीने के बाद आओ, फिर सोचूंगा, फिर छे महीने के बाद आओ, अभी तो सोचा ही नहीं है मैंने, यहान हर बात में क्या हो जाता है, क्योंकि यह मुख छूटता नहीं, मुक्ति नहीं चाहिए, यह सी कोई बात नहीं करेगा, सबको चाहिए, कंडेशनल मुक्ष और मुक्ष इसको मिता है, जो अंकंडेशनल है स्वमी जी, क्या ऐसा मुक्ष मे रहता है, जो की हम चाहिए, यहाँ अंधर वोख्ष में, घूकि महूए बगदनेशनल में मुक्ष और आपत बीजाँ, और कि आयarl Вид ॉन्हें और गुर्टि आता इसा सुचने के जरूद नहीं है कि वहां न अवुट्धी न इंद्रियां वेजो राया है और वुं दिन और वह आ जाएंगे लगेगा, कुछ करना ही नहीं है, तो क्या लगेगा, मतलथ कैसा लगेगा, जब भूती कैसा होता है स्वामी जी, जब नालच हो कि नहीं जाने से ही अच्छा है, यहां पर अच्छा नहीं है, कैसे वो सम्द्ध है? इंसान हर समय कनफिजन होता है. जब पेले बच्चा होता है तो बुला मैं बड़ा हो जाओ फिर ऐसा करो गा। फिर बच्चे से बड़ा हो जाता है बड़ाई बड़ाई करके पिर कहता है नहीं अब बैसा वाला बन जाओ गा। फिर मैं बड़ा हूँ, सब कुछ कर सकता हूँ, फिर पैसा भी प्राफ्टर करता है, अभी भी मैं बड़ा हूँ ऐसा नहीं लगता है, फिर कहता है, मैं साथ ही कर लेता हूँ, फिर बड़ा हो जाओंगा दुनिया में, फिर बच्चे भी हो जाते हैं, फिर उसको लगता है, अभी कुछ ज्यादा करने की जरूरत इंको चार को संब्सक्राइब बहुत बढ़ा हो गया है तो इस सोच होती है क्या होती है बढ़ा क्या बन रहे है कि दुनिया में बड़े कौन है वो तो बताओ हर विक्ति अपने कर्मों के मुदाबिक जी रहा है आज यह और कम आज सत्ता है कम आज संपत्य है कम आज हाथ पाव फिल रहा है कम आज यह हिंद्रिया काम करें कम नहीं काम करेंगे क्या करोंगे तो यह कोई सास्वत्ची थे कोई अब सब देखनें पहने पचास साथ साल अपने पैसा कमाने में बिताए है क्या किया पचास साथ साल पैसा कमाने में प्राफ्टर करने में बताए है और साथ साल के बाद वो पैसा जो बचाया था तो सरीर को सदाने में लगा दिया पहले पैसे के लिए सरीर को खरचा फिर स बर गए तो कुछ साथ में तो राखिया आपने पाया क्या नई समझ में आया कि अधो तो कोई बात ही नहीं है है एसी एक पोई पाने की ये सब इसलिए इसको कहीते है माया की ये समझ रहा है आसाव आप उससे उपअर उड़ोके तो मान होगा कि माया की जाल क्या है नित और माया की जाल माया के रूप में समझ में नहीं आएगी मोह के रूप में इस मैसूख है इस मैसूख है इस मैसूख है ऐसा ही आपको लगे जा आप उपर उठके देखोंगे तो मालू होगा यह सब माया की जाल है अलग अलग प्रकार के पिंज्रे पिंजरे है क्या है पिंजरे है यह आनद जो होता है ने आज संसार में जो आनद है वो पिंजरे का आनद है किसका आनद है किसका आनद है यह सचा आनद नहीं है कभी लोहे का पिंजरा कभी सिल्वर का पिंजरा कभी डायमन का पिंजरा कभी गोड का पिंजरा मगर पिंजरे स यह से बाहर निकलने का आनब नहीं है, अलग अलग प्रकार के पिंज रहे, क्या है? बाहर निकलेंगे तो मालू होगा कि आनद क्या चीज है। आप समझे न에요 अलग अलग के dividing रहें क्या है जयर सिर्ट बाहर निकलना इतना आसान नहीं जहां तक सत्ची समझ नहीं आएगी सत्ची द्रस्थी नहीं मिलेगी सस्ती सोच नहीं रहेगी वाहर निकलना आşान रहें एक पिंज़रे में से दूसरे पिंज़रे में से तीछरे पिंज़रे में जाता है और जब पिंज़रा छोड़ता है तो उनको लिए हाँ छोड़ गया मगर नया पिंज़रा या वो समझ में है उससे कंडालता है तीछरा पिंज़रा में जीवन में यही देखता हूँ हर्वित क्या करती है अपने जीवन में वहारत की बात तो छूर दो, मैं धर्म की बात करता हूँ, लोग क्या करते हैं, भी अमने 25 साल राम कर्ष्णिया और माविर को बजना किया, अभी तक कुछ पाया दे, चलो कोई और गुरू को में लेते हैं, वहाँ जाते हैं, इससे कंटाल रहे तो उसके पास जाते हैं, एक, दो, तीन, पास साल तो लगता है कि कुछ नहीं चीजोती है, थोड़े समय के लिए आनिदाता है, फिर यही संसार है, यही रांदुलेश, यही कसा, यही ककरा, यही मिला तेरा, तो वहाँ रहम के पर, फिर तीसे जगा जाता है, फिर तोसे ज मगर सास्मत की खूज नहीं करते हैं, फिर इसे बाहर कैसे देख लिया, वो नहीं सोटे हैं, नहीं आप पिंजरा ढूनता है, क्या करते हैं, मुक्ती का मांगे पिंजरे से बाहर निकलने, क्या बताया, पिंजरा का मतलब है रिलेटिव सत्या, क्या मतलब है, और पिंजरे से बाहर निकलने का मतलब है, सनाधन सत्या को पहचानो, वो कोई पिंजरा नहीं है, रिलेटिव सत्या तो पिंजरा ही है, एक या दुसरा, इसमें से बाहर निकलना आसान नहीं है, और मैंने यह कहा, जानी पुरुस दादा इनको ने आध्यात्म विज्ञान की बात कहा, बहुत ऻाया, अक्रम विज्ञान की बात आ, और 싶़्ो विज्ञान ही पेश करना चाहते थे, मगर लोग इनको समझ नहीं भाए, क्या बताया , और इसलिए पिर उसको यह rituals देनी परेकिन, योंकों ने क्या समझगा रिचियों से सायंस है तो पिर वहां साइन दूड़ों के साइस Main हर दर्म कि थरा यह क्या बन गया इस का मरлен वन में क्या हुता है इस वए बगवार का कॉल और होता एक गुरू का टाइडर होता है उता है क formula व्याओं लुए फिर एक मंदर का टाइडर होता है तो दिंत हम बहुत किसा और चल्ममाद झाईइपलस उन्रेंग वह हो गया द्थम ताझास भी उन पना सब्सक्राइब मेरे तो फॉर्मेट को इसको बगवान के आगे चलो इसको इस गुरुमान के आगे चलो यही मंत्र को यही मंदी नहसी करो जेही सास्म पड़ो यही समुसा को फोलॉ करो तो यह क्या हुआ फिर आप होंगे विग्यार, विग्यार का होगा, यह तो format है, format काम मत्ड़ा के ही रिलेटिव सक्या, क्या मैं काया, वो सरात्म सत्या नहीं है, तो एक दिन बात को तो समझना मरेगा, नहीं, देखो यह भ्यार हमारी मान्यता से नहीं चाहिए, और जहां तक हमारी मान्यता रिलेटिव सक्या के उपर आधारित है, वहां तक जनम मरण के चक्कर में घूमना ही है, भले मुक्ति की बात कर सकते हैं, मुक्ति मिलेगी, बात तो कर सकते हैं, कोई भी कर सकते हैं, मुक्ति तब मिलेगी, जब आप रिलेटिव सक्या से उपर जाओगे, फॉर्मेट से उपर जाओगे, जहां सनातन सक्या है, बात में समझ में आएगा, कि फॉर्मेट क्या है, और युनिवर्सल क्या है, यह दोन पुर्में से एक भी गलत नहीं है, अगर आपको अच्छा संसार चेलिए, तो कोई भी फॉर्मेट को अच्छी तरह फॉलो करो, तो आपको संसार अच्छा मिलेगा, पुन्य रहेगा, और सब कुस्विदा मिलेगी, मगर आपको जब मुक्ति के मारग में आके जाना है, तो फ समयते हैं, सब को समझने आता है मिरी बाद, कि नहीं आती है, सब सालत हो गए है, तो उसके लिए प्रयास करते हैं, और उसको मिलता है, उसी तरह यह थोड़ा एक्स्प्लैन अच्छे से करिये न, ताकि उसमें मोक्ष में ऐसा क्या है जो जाने का परियत्म करे, मैं आपको सिंपल बात बता दूए, सब लोग यहाँ विद एटेंशन ध्यान देखे मेरी बात सुनना है, पिर ऐसा है कि मेरे को समझ में नहीं आया है, अब इदर उदर चले जाओंगे, दिमाग से गर पे चले जाओंगे, दुकान पे चले जाओंगे, औभे पे चले जाओं सिंपल बात है, कोई कंपनी वाला ऐसा कहींगा, क्या आप एंजिनियर है, पड़े लिखे है, सौफेर एंजिनियर है, मिकेनिकल एंजिनियर है, या तो कॉमर्स डेगरी वाले, मास्टर डेगरी वाले है, आप हमारे या काम पे आजाओंगे, क्या बताया, हम आपको गारी देंगे, लेने और छोडने के लिए, यहां आओंगे तो दो बार खाना भी मिलेगा, चाय पानी भी मिलेगा, कुछ हो चहिए हो, एर करदिशन मिलेगा, टेबल, चैर, सब कुछ मिलेगा, और जो काम बताएं वो आपको काम करना है, ठीक है, और काम करने के लिए जो सुवि परी नहीं देंगे, आप क्या कहोगे, बोलिये, बोलिये, कुदरत ये कहती है, आप बैदा होते हैं, पढ़ाई करो, खेलो, पढ़ाई करो, पैसा करो, पैसा करो, साधी करो, बच्चे करो, बच्चे को, बच्चे की साधी करवाओ, संपती इखटी करो, मकाम खरीदो, कार फिर भी हम फोलो करते हैं करता है कि नहीं है कि यहां करते हैं। बोलते हैं नहीं नहीं, आपके लाद मना कर दिया, शुविजा, सब मिलेगी, या फुदर कहने आपको सब सुभ़ा मिलेगी, खारा, पीना, रोटी, कपड़ा, मकान, पती, पतनी, बच्चे, भरिवाल, लोग, गोर्ड, सिल्वर, डाइमंड, पैसा, सब कुछ मिलेगा, कु कि यहीं तो जैंता है और अज्ञान काया कि मैं बार सथब तो अच्छा लगा मेस नगारिज सुनन चाह रहा था किया आप लाते हो यहां भी कुछ नहीं लेदे सिक लें नामर RE Department करेंगे और या कू Kir хочу suis दादी भी करेंगे, बच्चे भी करेंगे, कुछ भी नहीं ले जाने तो भी, मेरा मेरा करते रहेंगे, और सब को छोड़ते रहेंगे, देखो, कितना confusion, क्योंकि हमारी द्रश्टी क्या है, ज्यानी की द्रश्टी beyond है, तो सब कुछ समझते हो, क्या क्या प्रस्थन का है, मक्स यूट्यूब में आता है, मेरे हजारों विडियो, ट्यूइ में है, और उसमें से कुई किताब में लगाएंगे, तो वो एक अलग बात है, मगर मैं किताबों में से बात नहीं करता हूँ, यह मेरा खुद का अर्भव है, बुरा खुद का दर्श्टन है, आप समझतेंगे? और आसानी से मैं उतर देता हूं, आज देखो मेरे कल भी कहा था, इंदुस्तान में कितने धर्मगुरु है, जो प्रस्टों का उतर देते हैं, परसंदेजबाइस, वान परसंद भी है, क्यों नहीं देते हैं, अनुबहु नहीं है, कैसे देंगे, सास्कर तो बढ़ाएंगे, मगर परसंद भी है, कैसे उतर देंगे, वह. कुझ को अनुबहु नहीं है, तो इसा बताँ सहते हैं, यह दूए बढ़ाव, मगर मैं अनुबहु बहुत करता हूं, यहने मेरा अनुखन है, यह साथ्रों में निक ब草नता हूँ, तो आप कोई प्रस्त करो, कोई प्रकार के प्रस्त करो, यहां कोई confusion, मेरे को सोचने की भी जरूरा, मेरे पास द्रश्टी है, मेरे पास vision है, दर्सम है, उन में से सब कुछ दिखता है, जैसे क्रश्ण भगवान को भी उत्तर क्रश्ण, अर्जुम ने प्रस्म किया, फटा उत्तर दिये के नहीं दिये, किताब हो बढ़के दिये, सोच सोच कर दिये, on the spot दिये, क्योंकि उनके पास क्या था, vision था, दर्सम था, उनको सोचने की जरूरा है, वो सभी प्रतार की एक्जाम पास कर चुके थे, तो उनके पास सब अनुभव था, और अनुभव के आधार से जो दर्सम हुआ, उसके आधार से उत्तर दिया, वो कंधर सकर के किताबों के माध्यम से उत्तर नहीं देते हैं, और यही अनुभवी पूरुस की मिज़ेस नाकोती है, आप रस्म कैसा भी करो, टेडा मेडा करो, उल्टा सुल्टा करो, उनका से उत्तर जो होता है, बिलक नहीं है, शिल्फ अनुभवी ज्याने बोल सकता है, और कोई होता, नहीं दे सकता है, या है, कस ना करना है तो, वह आप रोगोता है, तो रहा प्लेट पी सुरूवात है, जिसे आप कौन सी अनुभवर दसा में रहते होंगे, या जिसे आप दूसरे जो धर्म गुरु हैं, को कुछ ध्यान करते हैं, कोई अर्हंत का ध्यान करता है, कोई सिद्ध का ध्यान करता है, उसमें आप किस पकार का ध्यान करते होंगे, कि जिसके कारण आपके अंदर इतना ध्यान प्रगड़ हुआ, देखो, ध्यान करना और ध्यान में रहना, मेरे ध्यान में यही रहता है मैं मन वचन काया से मुट ऐसा सुधात्मा हूँ वो मेरे ध्यान में रहता है मैं करता नहीं हूँ ध्यान में रहता है हर अवस्ता में और दुसरा रहता है यह मन वचन काया पर पाफ इंजरियों से देखती हुई पूरी सुष्टे यह कुद्रती रजना है इसको बनाने वाला चनाने वाला कोई है नहीं सिर्फ कुदरत है बनाने और चनाने वाला कुदरत है इंसान नहीं आप संगी है? यही विजन मेरे को 24 अबस देता है मैं जागू या सो जाँ क्योंकि ये शरीर का सभाव है जागना सोना मेरी द्रश्टी का सभाव जागना सोना नहीं है तो आम लोगों के ये बात कैसे माहूं हो भी है क्योंकि आम लोग तो सरीर देखेंगे ने पर हमारा वीजन सरीर से क्या है राम कर्ष्ण माहिर को भी सोना पड़ता है, अगर उसका विजन सोता है, आप उन साथ को कैसे वालू होगा, कैसे वालू होगा, इस थूल बात थोड़ी है, थूल बात तो आप जिसी सहिर करेंगे, राम भी खाना खाएंगे, आप भी खाना खाएंगे, राम भी पानी पीएं आपकी द्रस्टी में रिलेटीव सकते हैं, और उनकी द्रस्टी में सनातर सकते हैं, वही डिफ्रेंस हैं, बाकि बाहर का सब इक्वल होता है, क्या होता है, इक्वल का मतलब होता है, नॉर्मल मनुष्य की दरागा, इसमें कोई विसेश्था है, नहीं, आप सुने हैं, बाकि क इंसान को मुर्ख बनाना उसका दूसरा नाम है चमत्कार करके या चमत्कार बताके कोई भी वेक्ति आध्यात्म के मार्ग में आगे नहीं बज़ता है। वो खिल गिलता है और दूसरों को भी गिलता है। यह सिंपल ध्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्या खुद spiritual scientist हूं आध्यात्म विज्ञानी और आप सबको विज्ञानी बनाने के लिए आया हूँ, मैं गुरु नहीं हूँ कि आपको सिष्य बनाता हूँ, मैं गुरु नहीं हूँ कि आपको followers बना हूँ, आप समझें, मेरा काम है, मैं scientist हूँ आध्यात्म विज्ञानी और आपक जिश्य बनाने के लिए नहीं आई तो वो ट्रेग में एंट्रेग समझते हैं वो परंपरा नहीं है तो कम आते हैं जाजा आते हैं मैरा भी से नहीं है बी कर्स्टर बागवान ने जब गीता की बाद कहीं थी तो अर्जूल अकेल आ था बोलते नहीं है कि से दस लाग लगते हैं? बोलते नहीं है. तो प्रस्ता बगो ने क्यों नहीं अब तुम दस लाग लग लेकर आओ, बात में छूटक आवे यॉत्त्र दोंगा. ऐसा कहा? भी प्रस्ता तुमारा है, उत्तर मैं देता हूँ. दूसरे वेक्ति के जरवत मैं इसा दया है, बोलत बही एक वेक्ति भी जिगनास हुए तो इनको बता हुने हैं। क्या उसके अंदर परमाक्मा है वो कमजोर है। एक वेक्ति के अंदर। अभी वो भी समझ गया तो बहुत बड़ी बात है न। आप क्यों संख्या में पड़ गए। आप समदे के नहीं। मेरे को बहुत साए लोग कहते है किया अप अकेले है। और आप पयते हैं। य ह энही दुगाद पूरे विष्व के अंदर ये आध्यात में विख्यायत। कैसे लोगों के पाहुँचे है। ऐसे आप प्रयास करते हैं। सबाप से कुछेंगा आप तो अकेले में मदना अकेला हे वो आकी सोच महार्ण पूरूस एसा नहीं समझता है इन्हों थे हुक्या नहीं आजए कि घथा मुणी औरश्ञ नहीं पुरू सुचेगा में नदूत करने वार्धिकार रस्त पर काम करते जाओ पस काम करते जाओ और भावना बड़ी रखो किजना होता है कितना नहीं वो छोड़ दो वो कुदरत के ऊपर छोड़ दो करते हो एक विक्ति भी आये समझाने की पूस्ट करो दस्विक्ति आये तो भी समझाओ तुमको संख्या से क्या मठने जो आये वेलकम करो और आपके पास जो ज्यान है इसको बाटो कि शंख्या को मत समझों देखो राम और खुष्ण ने अपने पूरे जीवन के अंदर कभी भी 25 व्यत्यों के सामने उप्देश नहीं दिया है यह सोर लोग यह बोलिये तो क्या वो महान नहीं है कि 500 विक्ति के सांद प्रोचन करें तो ही महान है बोलते नहीं है यह हमारी स संख्याब को महारी सोच उनकी सोच ने उन की एन यह थी कि मैरे ज्यान में बल होगा तो आज महीं तो कर्ण लाखों करोड़ों यही घ्यान को फॉलो करेंगे यह उनका पावन होता है तो ईसके कर्मों का फुल होता है क्विग सब्सक्राइब में नहीं आते थैं सब्सक्रा तो नहीं पहचानपवाई तो क्लयूंपियू नहीं पहचानपवाई तो क्या बड़ी बाद है। ऑप जब घ्णदर जब safa होगा है। आग नहीं तो कण। यही कल्यूंपके लोग यही ग्यान के पीछे पाल हो जाए। यह विच्ञान का पाद़ है। तो संख्या की बात नहीं है, आज विश्वक के जिजने भी धर्मकुरू है, आप तीवी पर देख लो, आप यूट्यूब पे देख लो, जो भी धर्मकुरू आज प्रवचन कर रहे हैं, तीवी के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से, आप देख लो, उनके पास साल पह पुलिए नहीं करते थे ते अब हर दल की बात करता हो गां कियोंकि मालूर वह बाया कि अग्रियाद नहीं बोलूगा याँ में जन्तन इसको तो दीरे दीरे इनको भी विज्ञान समुत्वा प्रयोग करना पड़ता है। जितना भी समध है, लगर करना पड़ता है। और जितने भी मोटिवेशन वाद है, जो पहले विज्ञान का प्रयोग नहीं करते हैं, आज वो भी करने लगी। अब देखो, यही विज्ञान का पावर है, तो यहां चमतकार के बाद नहीं है, विज्ञान का इतना पावर होगा, अगर आपका एक्स्पेनिसल पावर फूर होगा, दुनिया को आज नहीं तो खल स्विकार करना ही पड़ेगा, और यह मेरी बात नहीं है, यह गुज़त के क और यह विज्ञान समझे बिना कोई विवेटि आध्यात्म के मार में आगे नहीं बढ़ सकते हैं, धर्म के मार में बढ़ सकते हैं, आध्यात्म के मार में नहीं बढ़ सकते हैं, यह पुन्य होगा, यह पुन्य होगा, यह पुन्य होगा, ऐसी बात है, यह आध्यात्म को मा करो यहां उसकी प्रगदी है तो दोनों का एंगल क्या है तो दोनों की कंपेरिजन नहीं हो सकती है समझ में आया के नहीं तो दोनों बात यहां तो आपकी जीवन पर देने क्या है आपका मेरा समझ की मर्याना कि चाहिए जीवन का देही है की विष्वत के जितने भी ठिंकर लोगे चाहिए कोई धर्म के है समुदाय के हैं समुद आयके हैं जिसको भी भी बिल्यों करता है यह मेरा सब्देक ने, मेरा एक ही सब्देक ने, कि दुनिया के सनातन सथ्य को उचाने, समझे और अनुभव करें, यह मेरा सब्देक ने, कोई राम को माने, कर्ष्ट को माने, मावे को माने, नमाने, यह मेरा विशें है, कोई यह ध्रम को माने, यह फॉलो करें, यह न करें, वो मेरा सब्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द से कैसे आप अनुभाव कर सकते हैं वो बताने की को सिस करता हूं यह सनातन सत्य मेरा यह आध्यात्म विज्ञान का मैं मालिक नहीं हूं आध्यात्म विज्ञान का मैं प्रेजन कर रहा हूं क्या कर रहा हूं मैं ओनर या क्रियेटर नहीं हूं यह आध्यात्म विज्ञान का अ आप कर सकते हैं, और करने के बाद आप दुसरे को बाट सकते हैं, बेच नहीं सकते हैं, क्या बता है? बेच नहीं सकते हैं, यह कॉमर्शल नहीं है, क्या नहीं है? यह सक्ति सास्वत होती है, और सास्वत तब रहेगी जब आप इसको बाटोंगे, जब बेचोंगे खत्म हो ज पैसे कमाने में पढ़ गए आधियात्म मार्क खत्म हो गया और कमर्शल मार्क चाथ्म हो गया फिर वहाँ आधियात्म ढोड़ोंगे तो भी नहीं मिलेगा, आप समझें? तो पैसे में पढ़ गये, आम जिल्दा भी पैसे के लिए प्रयास कर गये, फर्क क्या रहा है, दोनों करें सबका मक्सद क्या हैं हाउ तो में तो बात थे की बšण इसा ठाइए की scrutin सब नहीं बूल सकते हैं जो आपका मकसद ही भी पैसा यह पिलाप नहीं पना स्थे मुक्ति का मार्क इसको कहते हैं कि मैं मुक्त हूँ और मैं मुक्त रहना चाहता हूँ और मेरे पास जो भी आए वो भी मेरे साथ मुक्ति का अनुभव कर सकेंगे मैं बंदन में रहना चाहता नहीं हूँ और किसी को बंदन में डालना भी नहीं चाहता हूँ तो साइंक्रिष्टों का मकसद ये नहीं है कि मैं किसी को निती नियमों से, क्रिया कांड से, माया की जाल में फसाके, सिश्य बनाके आपको बंदर में डाल जाए। ये मेरा मकसद, मैं खुद, मेरा जीवन का यही मकसद है कि मैं विज्ञाद जिस प्रकार से अनुभव कर रहा हूं इसमें और आगे पर हों और लाखों हजारों लोग यहीं विज्ञाद को समझे, उपयोग करें, अनुभव करें और दुसरे को बातें। यह मेरा मक्सद नहीं है अंग्षा करके बाठने के लिए मेरी पर्मिशन की भी जरूरत नहीं है को कि आपने सनातंस τι क्या गए तो मेरा गए नहीं कि early I Ga Rundan मेरा यहीं मक्सद है कि आप खूद विज्ञान को पहले क्षा से समझो समझने के बाद जिवर में इसका उपयोग करो, खुद आप अनुखव करो और वो अनुखव को दुसरे को भारोगे। यही मेरा मक्सरत है। और इसी प्रकार से गुले विश्म में विज्ञान फ्लाने। जैसे लोग धर्म फ्लाते हैं, ऐसे में विज्ञान फ्लाने के बाद करता है। आप समझे ने। कितने लोग मानते हैं, कितने लोग जानते हैं, कितने लोग स्विक्रार करते हैं, वो मत सोचो। आप बात दे रहो, जब बेशना होता है, तो प्रस्न होता है, बात में में प्रस्न होता है, बात में में प्रस्न होता है, मैंने तरी किया कि मेरे को आज हजा हुपया, घरी को बातना है, कोई तकलिप नहीं, कल मैंने सोता एक लाह हुपया था बातना है, कोई तकलिप नहीं, उसके बाद मैंने सुता एक घुड़ के बाद ना है, तकलीब है? जब बेचना है तो पी क्या है? मगर बाद ना है तकलीब? तो मैं बाटने की बाद प्रता हूँ, बेचने की बाद नहीं करता हूँ, ठीक है?